उनके पैरों में चप्पल नहीं थी चेहरे पर कोई खास भाव नहीं थे जेकिन रास्टपती ने जब उनके हातों में पद्म श्री सम्मान थमाया तो बेहत साधरन दिख रहे शक्स के करद का अंदाजा हुआ और वहां मौजूद हर आदमी ने तालियों से इसका स्वागत कि सुमवार को साल 2020 के लिए जिन लोगों को पद्म सम्मान दिये गए उनमें से कईयों की प्रष्ट भूमी बेहत मामूली है लेकिन इनके हौसले और इनका काम इने आसाधरन लोगों में खड़ा कर देता है ऐसे ही लोगों में से एक हैं करनाटक के हरेकाला हजजाबा निरक् पूंजी से बैंगलोर के पास अपने गाउं में साल 2000 में एक स्कूल खोला था पादमश्री मिलने के बाद सोशल मीडिया पर कई लोग इनके बारे में चर्चा करते देखे गए लोग इनकी बड़ी सोच पड़ी मेहनत और इनके संगर्ष की दास्ता की खुब तारीफ कर र प्राथमिक और माध्यमिक स्कूल बनवाया बैंगलूरू से साड़े 300 किलोमेटर की दूरी परिस्तित न्यूपाडपू गाउं में साल 2000 तक एक भी स्कूल नहीं था लेकिन डेड़ सो रुपे प्रते दिन कमाने वाले हज्जाबा ने अपनी जमापूजी से गाउं में पह है उन्होंने कहा था तब मुझे एक ख्याल आया कि गाउं में एक प्राइमरी स्कूल होना चाहिए ताकि हमारे गाउं के बच्चों को कभी इस इस्तिती से गुजरना ना पड़े जिससे मैं गुजरा हूँ स्थानिय लोग हज्जाबा की इस कोशिश के लिए उनकी प्रशंसा करते नहीं थकते लेकिन हज्जाबा के लिए प्रशंसा से ज्यादा जरूरी है वो मिशन जो उन्होंने शुरू किया है साल 2000 में जब उन्होंने इस स्कूल की शुरुआत की तब उन्हें किसी से कोई खास सा योग नहीं मिला था इसके बावजूद उन्होंने एक स्थानिय मस्जिद से सटे मदर्थे में ये स्कूल खोला और 28 बच्चों के साथ पढ़ाई लिखाई का काम शुरू करवाया जैसे जैसे स्कूल में बच्चों की संख्या बड़ी उन्हें बड़ी जगे की जरूरत महसूस ही तब उन्होंने करदे के लिए अर्दी दी और अपनी जमा पुंजी से स्कूल की एक इमारत बनाने की शुरुआत कर दी हजजाबा की इस लगन को देखकर कई लोग सामने आए और उनकी मदद में जुट गए लेकिन हजजाबा के लिए काम अभी खत्म नहीं हुआ था एक स्थानी अखबार ने तब हजजाबा की कोशिशों के बारे में लिखा था और सरकार ने उनकी मदद के लिए एक लाख रुपे दिये हजजाबा ने बीबी सी से 2012 में कहा था मुझे सरकार की ओर से एक पुरुसकार दिया गया जिसमें मुझे एक लाख रुपे की राशी दी गई इसके बाद लोगों ने भी मेरी मदद के लिए पैसे भेजने शुरू कर दिये तब से लेकर अब तक हजजाबा को कई तरह की मदद और पुरुसकार मिल चुके हैं और आम लोग उन्हें समाज का नायक मानते हैं पनमश्री सम्मान ने हजजाबा की लगन और संगर्श की कहानी को एक बार फिर रेखांकित किया है